हाई गाईज वेलकम बैक टू चैनल और आज मैं बना रही हो फ्लेक्सिट जेल जो कि आपकी हैर एंड स्किन बोथ के लिए बहुत अच्छा है और आप इसे बना के रख लेंगे तो आपके फ्रिज में ये एक मन तक भी खराब नहीं होगा और इसमें आपको कुछ नहीं डाल चैनल के लगभग मैंने अल्दाज से डाला है लेकिन तीन चैनल के लगभग अलसी के बीजिन को बोलते हैं और यह खाने के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छे होते हैं तो अगर आपका पतला बनता है या गाड़ा बनता है वह मैटर नहीं करता लेकिन अब यह त्री अब इसमें मैं डालूँगी एक ग्लास पानी और यह बड़ा ग्लास है इसमें लोग पानी पीते हैं ठीके और इसका भीगे रहने देंगे हम लगभग हाफ एनार के लिए अगर आपको जल्दी है तो आप 10-15 मिनिट भी रख सकते हैं तो मैं अभी इसे डग के लग देती ह जैसा कि मैंने आप से कहा कि लोग सिर्फ 20 मिनिट के लिए तो देखें यह जैल की वज़े से नीचे वाली सारी चिपक गई है इसके अब हमें क्या करना है अब हमें से प्लेस करना है गैस के ओपर तो देखें मैंने इसको गैसे प्लेस कर दिया है और जो फ्लेम रखिया है सीम से थोड़ी ज्यादा रखिया है यह आप कह सकते हैं मीडियम रखिया है और यह चला दिया है तो जो भी नीचे चिपक हुआ था वो सब अट गया है अब इसको मैं पकने दूंगी और इसको जब तक झाग नहीं लग जाता है ठीक है आप बैसे की पानी देख पारे अब अच्छे तरीके से बॉइल हो गया है अब मैं फ्लेम को ऑफ कर रहे हूं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ रहे हूं और आपको इसको लूप बॉम में ही चान लेना है बिल्कुल ठंडा नहीं करना है क्योंकि फिर जैल जो है बिल्कुल जम जाएगा और आपकी से अलब नहीं होगा तो दोस्तों में बात यह हैं कि जब हम ऐसी चीजों को लगाते हैं तो हमें लंबे टाइम तक लगाना पड़ता है लेकिन इनका जो होता है वह बिल्कुल नेच्टरल और बहुत ही खुबसूरत होता है आपको पहली बार से ही मिलना शुरू हो जाएग और उन केमिकल वालों की तरह नहीं होती है जो हमारी मतलब आसपास की स्रांडरिंग्स को भी वह हमारी केमिकल्स चाहिए वह शैंपू कुछ भी नुकसान करते हैं आपको मेरे चैनल पर जितनी भी रेसेपी मिलेंगी वह सब सेल्फ्राइड मिलेंगी हाला कि फिर आगे देखते हैं लिए देखिए दोस्तों मैंने जैल को चानने के लिए यहां पेक पैन दे लिया है और यह जो देख रहे है यह तो ठ्राइपॉड है और इसके ओपर भी मैं कपड़ा रखूँगी यह देखिए इस तरीके से कपड़ा है और बेसिकली आपने देखा लोगों को कि वो लोग मलमल का कपड़ा यह इस तरीके का कपड़ा यूज करते कोई कॉटन यूज करते बट मैं बलाॉस का एक सिंध्रिट इस यूज जो कि जोकि ए जॉर्जट है क्योंकि फटता नहीं है और कॉट्टन से मैंने एक दुबार ट्राइक तो वह फट जाता ह तो यहां पर आप देखिए कि मारा जैल अभी नीचे जो इसका बॉटम है यह काफी गरम है मैं हाथ से इसको नहीं चान सकती हूँ बट इसको मैं एक्स्रेक्ट कर रही हूं कपड़े की मदद से तो इसको मैं डाल दूँगी इसको अच्छी तरीके से पूरा उसमें डाल के और फिर मैं इसको एक्स्रेक्ट करने के कोशिश करें तो थोड़ा गरम हाथों से नहीं हो पा रहा है तो इस तरीके कोई चिम्टा यह कुछ यह जो मोमोज उठाने वाला होता है यह आचार निकालने वाला होता है उससे मैं इस आपको सिर्फ इसकी एप्लिकेशन देनी है इतना मुर्यकुलस इसका एफेक्ट है यह एंटी जिंग है आपके स्किन को टाइट करेगा आपके पोर्स को अच्छे से बिल्कुल मतलब फ्लालेस आपके स्किन को बनाएगा आपके बालों को यह ग्लॉसी बनाएगा बहुत अठाए बहुंता है कि इस तरीके से हाध में हर जगे आप इसको अपलाई कर सकते हैं पड़े ही अराम से रात में इसको अपलाई करके सो जाना है क्योंकि जो है स्किन रिपेर या कोई भी रिपेर सिस्ट्रम बहुत अच्छे से काम करता है आप नेक पे अपने फेस पे ओजिये रेटेट के अपावडर हैं करें इसे में फ्लेक्स के घ्राइट के लिए इससे में फेटरां रजाइबरिया करें कि अरूत्त बेक्सिट के लिए हमेशा 16еч कि बालों में किसी भी न्यूट्रिंट की कमी ना होने पाए इसको आप अच्छी तरीके से सुखा कि आप मैंने बताया सकते हैं अब इसे बन करके आप महीने महीने के लिए यूज कर सकते हैं उसे पहली खतम हो जाएगा यह मैं आपको दिखा रही हूं कि अगर आपके बाद स्पैचुला होना ज़रूरी है क्योंकि इससे आपके वर्तर में इतना भी कुछ भी आप बनाते हैं तो कुछ भी आपको वेस्ट जाएगा से आप अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं कुछ आपके बतर में लगाना रह जाए जब आप इसे अपने हैर पर यूज करेंगे न मैंने काफी हद तक इन्हेंस कर लिए हैं तो उमीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड रैसे भी बहुत अच्छी लगए होगी तो प्लीज अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो मुझे सब्सक्राइब कीज़ेगा एंड मेरे कते दो झागर आपको वाल सांट ग्लीज कर द दो जारे होगी तो मेरे कीज़ेट नेंस सब्सक्ता है तो loh हेते हमेर को ऑगता हैं उम्हेतों कांटार हैंस झाल झाल